हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, यहाँ पे आप साफ-साफ देखेंगे निफ्टी 50 में लास्ट टाइम में काफी बेहतरीन आपको मोमेंटम देखने को मिला। उससे पहले तो ये साइडवेज बना हुआ था, एक रेंज में बना हुआ था। और बैंक निफ्टी में अगर आप देखेंगे, देखो एक बहुत ही बेहतरीन सा डिफरेंस आज मैं आपको बताने वाला हूँ, काफी कुछ सीखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन बन रही थी या एक रेंज बन रही थी, मार्केट ने उसका ब्रेकडाउन दिया है, ये अलग रेंज है। बैंक निफ्टी में भी आपको इसी तरह की रेंज देखने को मिल रही थी, यहाँ पे भी इसका ब्रेकडाउन मिला। दोनों रेंज को मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा क्योंकि दोनों में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है? अगर आप निफ्टी 50 की इस रेंज का बात करेंगे, जो आपको ब्रेकडाउन मिला है, आपको यहाँ पे एक तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन मिला है, पहली चीज। दूसरी चीज, जो ट्रेडिंग डे लो है उसका भी ब्रेकडाउन मिला है। तीसरी चीज, तीसरी चीज आप यहां पे देखेंगे प्रीवियस डे क्लोजिंग, उसका भी ब्रेकडाउन मिला है। चौथी चीज पे भी फोकस करो। चौथी चीज क्या है? जो प्रीवियस डे लो है मार्केट ने उसका भी ब्रेकडाउन दिया है। यानी कि चार चार चीजों का आपको ब्रेकडाउन मिला है। यानी कि निफ्टी 50 में as compare to bank Nifty काफी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी थी और जो हमें साफ-साफ दिखाई भी दे रही है। अगर आप इस वाले सिनेरियो की बात करेंगे, इसमें ना तो मार्केट ने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको ब्रेकडाउन देखने को मिला है मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग और प्रीवियस डे लो, उससे तो पहले ही नीचे था, सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देखने को मिला है। अब इसे भी थोड़ा सा डिटेल में दोनों में डिफरेंस समझ में आया ना। यहाँ पे काफी बेहतरीन, यानी कि यहाँ पे कॉन्फिडेंस आ रहा था क्योंकि मार्केट चार चार इंपॉर्टेंट लेवल्स का ब्रेकडाउन देके आपको नेगेटिव साइड बैठा रहा था, क्योंकि प्रोबेबिलिटी हो जाती, भले ही मोमेंटम ना मिलता, हालांकि आपको यहाँ पे मोमेंटम भी मिला है, इस केस में मोमेंटम ना मिलता तब भी हमारे मन में एक बात तो रहती, अगर मार्केट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो उनका ब्रेकडाउन दे रहा है तो वापस आते समय इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। यानी कि भले ही मार्केट अगर मोमेंटम देता वहीं पे साइडवेज हो जाता, भाई ऊपर आते समय ये रेजिस्टेंस की तरह भी तो एक्ट करते हैं। समझ पाए मैंने क्या समझाया? और यहाँ पे तीनों चारों चीजें लगभग लगभग एक ही जोन में है। अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे, ट्रेडिंग डे लो भी आपका यहीं पे है, यहीं पे आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग है, यहीं पे आपका प्रीवियस डे लो है और यहीं पे आपको ये ट्रेंड लाइन बनती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि चारों के चारों भी एक ही जोन में आपको दिखाई दे रहे हैं। क्लियर हुआ ये कॉन्सेप्ट? इसे ज्यादा डिटेल में निफ्टी 50 वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम बैंक निफ्टी पे फोकस करते हैं, क्या-क्या चीजें समझने वाले हैं। पहले हम लॉजिक समझेंगे, वो तो मैंने आपको डिफरेंस बताया कि क्या-क्या किधर ज्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा था और क्यों कॉन्फिडेंस आ रहा था, समझ में आ गया। यहाँ पे <clears throat> फिर हम वन डे के टाइम फ्रेम पे देखेंगे, फिर हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आएंगे और यहाँ पे कुछ चीजें समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले लॉजिक पे आते हैं। लॉजिक पे अगर आप सिंपल सिंपल देखेंगे, बैंक निफ्टी में अगर ध्यान से देखेंगे तो ज्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी नहीं बन रही है। रीजन अभी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। ये आपके लिए क्या था, ये आपके लिए प्रीवियस डे क्लोजिंग था, ये आपके लिए क्या था, प्रीवियस डे लो था, ठीक है। और ये आपके लिए क्या था, ये आपके लिए प्रीवियस डे हाई था, ठीक है। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज थी, क्या था, 46,000 का इंपॉर्टेंट लेवल था। साफ साफ पहली कैंडल पे हमें दिखाई दिया मार्केट ने 46,000 से रिजेक्शन भी लिया उस जोन के आसपास से। यहाँ पे भी आप देखेंगे उसी जोन के आसपास से मार्केट रिजेक्शन ले रहा है। उसके साथ साथ प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकडाउन मिला, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन मिला। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम हो गई। बड़ी प्रॉब्लम क्या हो गई, ये कैंडल काफी बड़ी बन गई। भाई मैं आपको एक रूल हमेशा समझाता हूं, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चारों चीजों से आपको दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये एक तरह की चलती ट्रेन होती है और चलती ट्रेन में तब एंट्री ली जाती है जब वो ट्रेन प्लेटफॉर्म पे रुक रही हो। उससे पहले उसमें आपको एंट्री लेने का गलती से भी नहीं सोचना चाहिए। तो यहाँ पे ये ट्रेन रुकती तब उसमें एंट्री की सिचुएशन बनती। अब इसी कैंडल में अगली कैंडल में आप देखोगे रिकवरी आई, उससे अगली कैंडल में भी रिकवरी आई, यानी कि आपको एक ट्रेडिंग डे लो बना के दे दिया, पहली चीज। दूसरी चीज, यहाँ पे मार्केट ने एक ट्रेडिंग डे हाई बना दिया और इस जोन में ऑलरेडी ही चार चार अब रेजिस्टेंस हो गए। भाई ट्रेडिंग डे हाई भी आपका इसी जोन में हो गया, 46,000 का जो इंपॉर्टेंट राउंड लेवल है वो भी इसी जोन में हो गया, प्रीवियस डे लो भी इसी जोन में हो गया, प्रीवियस डे क्लोजिंग भी इसी जोन में हो गया, यानी कि चार चार रेजिस्टेंस इस जोन में हो गए। या तो इन चारों का आपको ब्रेकआउट मिले तब आप कुछ पॉजिटिव साइड सोचेंगे, समझ में आ रहे हैं ना, या फिर आपको ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ब्रेकडाउन दे तब आप नेगेटिव साइड सोचेंगे। अब कंफ्यूजन कहाँ क्रिएट होता है वो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि बड़ी ट्रेड को आपको किस तरीके से हैंडल करना चाहिए, उस सिचुएशन को थोड़ा सा समझते हैं। ऊपर का तो को आपको आइडिया लग गया कि जब तक इन लेवल्स का ब्रेकआउट नहीं मिलता तब तक पॉजिटिव साइड आपको नहीं सोचना है, क्योंकि चार चार इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस हो गए। 46,000 का राउंड लेवल भी हो गया, ट्रेडिंग डे हाई भी यहीं पे हो गया, प्रीवियस डे लो भी यहीं पे हो गया, प्रीवियस डे क्लोजिंग भी यहीं पे हो गया। इसलिए पॉजिटिव साइड तो हम तब सोचेंगे जब मार्केट इस जोन का ब्रेकआउट देगा। क्या मार्केट ने ब्रेकआउट दिया? बिल्कुल भी नहीं ब्रेकआउट दिया। यहाँ पे मार्केट आया, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके वापस चला गया, नया ट्रेडिंग डे हाई मार्केट ने बना दिया। फिर यहाँ पे मार्केट आया तब भी आपको ब्रेकआउट नहीं मिला। देखो यहाँ पे 46,000 का ब्रेकआउट देने की कोशिश किया लेकिन ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट नहीं दे पाया।
और उसके बाद एक रिवर्सल देखने को मिल गया। यहाँ पे जो समझने लायक बात है, पहली चीज तो ये समझ में आ गई क्यों इससे ऊपर पॉजिटिव साइड लेना है, क्यों इससे ऊपर नेगेटिव साइड लेना है। अब जो एक ट्रेडिंग को कैच करने की, एक मोमेंटम को कैच करने की आदमी कोशिश करता है, वो होती है ये वाला। यहाँ पे आपको साफ-साफ एक सपोर्ट लाइन दिखाई दे रही है, एक रेंज बनती हुई मार्केट में यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब जब इस रेंज का ब्रेकडाउन मिलता है, रीटेस्ट भी होगा, प्राइस एक्शन भी बन गया, तो ज्यादातर केस में एक मोमेंटम पकड़ने की कोशिश की जाती है कि ट्रेडिंग डे लो तक एक मोमेंटम को पकड़ लेते हैं। ये भी एक काफी बेहतरीन सोच होती है, काफी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी होती है और यहाँ पे आपको मोमेंटम भी लाए। अब मैं यहाँ पे समझाना क्या चाहता हूँ, मैं आपको यहाँ पे ये समझाना चाहता हूँ कि इस तरह की सिचुएशन में आपको हाफ क्वांटिटी में काम करना चाहिए, फुल क्वांटिटी में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आपको पता है नीचे इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी है आपके लिए ट्रेडिंग डे लो का। इसलिए मैंने इस वीडियो की शुरुआत में आपको एक डिफरेंस बताया था। क्या डिफरेंस बताया था निफ्टी 50 वाला? निफ्टी 50 में अलग केस था, इसलिए मैंने इन दोनों केस को कंपेयर किया था। यहाँ पे काफी बेहतरीन ज्यादा कॉन्फिडेंस था। क्यों कॉन्फिडेंस था? आपको ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकडाउन मिल रहा था, ट्रेडिंग डे लो का भी आपको ब्रेकडाउन मिल रहा था, यहीं पे आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग है उसका भी ब्रेकडाउन मिल रहा था, यहीं पे आपका प्रीवियस डे लो है उसका भी ब्रेकडाउन मिल रहा था। यानी कि चार चार इंपॉर्टेंट लेवल्स का आपको ब्रेकडाउन मिल रहा था, तो वहां पे ज्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा था। यहाँ पे वो सिचुएशन नहीं थी। समझ में आ गया, क्लियर होगा। आइए अब मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे क्या सिचुएशन हमें नजर आ रही है। अगर आप देखेंगे अभी भी मार्केट ने इस इंपॉर्टेंट जोन को नहीं निकाला है, तो यानी कि अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया, पहली तो बात यही होगी कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन यहीं पे बनेगा। क्या उससे पहले भी कोई रेजिस्टेंस जोन है? बिल्कुल है। 46,000 का ये इंपॉर्टेंट राउंड लेवल, अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो इस वाले जोन में आपको रेजिस्टेंस देखने को पॉसिबिलिटी रहेगी। आइए अब हम चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे चीजें समझने की कोशिश करते हैं। इंपॉर्टेंट चीजें क्या क्या होगी? एक तो आपके लिए हो गया ये, ये क्या हो गया आपके लिए प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये आपके लिए क्या हो गया प्रीवियस डे लो, यहाँ पे आपकी क्या होगी प्रीवियस डे क्लोजिंग, ठीक है। ये आपके लिए क्या हो गया प्रीवियस डे हाई। यहीं पे एक और इंपॉर्टेंट चीज है, कौन सी, 46,000 का राउंड लेवल, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो इस वाली सिचुएशन में आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनेगा यहाँ पे बनेगा प्रीवियस डे हाई के पास, क्योंकि यहाँ पे दो दो चीजें इंपॉर्टेंट है। कौन सी, एक तो 46,000 का राउंड लेवल हो गया, दूसरी चीज प्रीवियस डे हाई हो गया इस वाले जोन में। समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया तो आपके लिए फिर से एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है, इस वाले जोन में आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है। इसका भी ब्रेकआउट मिला इस वाले जोन में। काफी लोग ये कहते हैं कि भाई इन्हें बोल के बताया करो, नहीं आपका होमवर्क रहता है, सीधे यहाँ पे आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। मैंने आपको कई बार समझाया हुआ है, जैसे एक बार फिर मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आप हॉरिजॉन्टल लाइन पकड़ेंगे, आपको इस जोन में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप ड्रॉ करेंगे आपको एग्जैक्ट मिल जाएगा किन किन जोन में मार्केट सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, उन चीज़ों को मार्क करेंगे तो आपको ये चीज़ें मिल जाएगी। पता लग गया कैसे ड्रॉ करना है। आइए अब हम डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, तो इस वाले सिचुएशन में आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे। ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन हमारे लिए पहले से चलता हुआ आ रहा है और आज भी इसी जोन में सपोर्ट बना है, यानी कि प्रीवियस डे लो भी आपका इसी जोन में है। तो अगर आप स्कैल्पिंग करने की सोच रहे हैं तो अगर मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो इन जोन तक आपके लिए एक स्कैल्पिंग की अपॉर्चुनिटी मिल, मिल सकती है, लेकिन एक बेहतरीन मोमेंटम आपको इन लेवल्स के ब्रेकडाउन के बाद ही मिलेगा, उससे पहले आपको नहीं सोचना चाहिए। समझ में आ गया? यानी कि ऊपर की साइड जब तक Previous Day High का ब्रेकआउट नहीं मिल जाता, नीचे की साइड इस वाले सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन नहीं मिल जाता, यानी कि इससे पहले पॉजिटिव साइड नहीं जाना है और इससे पहले नेगेटिव साइड नहीं जाना है। इसके ब्रेकडाउन के बाद आप नेगेटिव साइड सोचेंगे, इसके ब्रेकआउट के बाद आप पॉजिटिव साइड सोचेंगे। बीच में अगर आप स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज ढूंढना चाहते हैं, दिखाई दे रही है आपको, तो उन पे आप काम कर सकते हैं, नहीं तो दूर रहना है। चीजें समझ में आ गई। वहीं पे अगर मार्केट ने आपको गैप अप ओपनिंग दी, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बनता है तब भी आप इन्हीं जोन पे फोकस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए दो इंपॉर्टेंट जोन हो गए, 46,000 और Previous Day High, यानी कि प्रीवियस डे क्लोजिंग और Previous Day High के बीच में मार्केट कहीं भी गैप अप ओपन हो जाए, आप कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है, शांति से बैठे रहेंगे, मार्केट को प्राइस सस्टेन होने देंगे, या तो वो Previous Day High का ब्रेकआउट निकाले तब पॉजिटिव साइड सोचेंगे। अगर गैप अप ओपन हो गए, रिवर्स आता है मार्केट, तो प्रीवियस डे क्लोजिंग आपके लिए पहले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज, इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो प्रीवियस डे लो आपके लिए दूसरे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज रहेगी। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देता है तो इस वाली सिचुएशन पे भी आप इसी जोन पे फोकस करेंगे, यानी कि प्रीवियस डे क्लोजिंग और इस वाले सपोर्ट जोन यानी कि प्रीवियस डे लो के बीच में आपको कहीं भी गैप डाउन ओपनिंग मिल जाए, आप कुछ भी नहीं करेंगे, शांति से बैठे रहेंगे। या तो मार्केट इस वाले सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन दे या फिर वो प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चलने लग जाए तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे हो जाएंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.